राजधानी Delhi में बारिश के बाद सड़कों का तालाब बन जाना कोई नई बात नहीं है। आप इस वक्त तस्वीरों में साफ तौर पर देखिए, जंगपुरा मेट्रो स्टेशन के ठीक बाहर ये जो कारें हैं ये सड़क पर नहीं बल्कि तालाब में चल रही हैं। जब जब कारें यहाँ से गुजरती हैं एक लहर उठती है तो लगता ही नहीं कि यहाँ पर कोई सड़क थी। और अब देखिए कि किस तरह से जो तमाम गाड़ियाँ और दूसरे मोटर बाइक सवार लोग हैं उनको कितने दिक्कत और परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। चंद बारिश में Delhi के अलग अलग इलाकों का ये हाल कोई नया नहीं है, बल्कि वक्त वक्त पर नए इलाके बदलते रहते हैं। ऐसे में जब जब पानी बरसता है तब तब कभी मेट्रो स्टेशन के बाहर तो कभी भीड़ भाड़ भरे बाजार और व्यस्त इलाकों में पानी भर जाती है। आप देखिए एक गाड़ी बुरी तरह से फंस गई है और अब जब ये पानी खत्म होगा तभी जाकर ये निकलेगी, या फिर हम कह सकते हैं कि परेशानियों का, ट्रैफिक जाम का ये जो सिलसिला है वो अब इस सड़क पर बदस्तूर जारी रहेगा, क्योंकि ये सड़क अब नहीं रही, अब ये दरअसल तालाब बन गई है। आपको बता दें कि वक्त वक्त पर हर बार एजेंसियां दावे करती हैं, बावजूद इसके आप देखिए कि किस तरह से जो स्थिति है वो बद से बदतर होती जा रही है। और ये हाल सिर्फ साउथ Delhi का ही नहीं है, बल्कि बारिश के बाद जितने भी इलाके हैं वहां पर अनेकों ऐसी जगहें हैं जहां पर जल भराव की घटनाएं हर बार देखने को आती हैं। कैमरामैन प्रेमचंद मिश्रा के साथ राम किंकर सिंह, जंगपुरा, aajtak.